परसों मैं कोई ऐवान इकबाल में इससे मिलता जुलता फंक्शन हो रहा था, वहाँ भी मैंने यही बात की कि जब आप डिग्री लेके बाहर निकलेंगे तो आपका जीपीए कोई नहीं देखेगा, आपका एटीट्यूड, आपकी सोच, आपका रवैया, आपकी कम्युनिकेशन, आपकी personality, manners, etiquette, fairness and above all your ethics को देखेंगे। एथिक्स और एटीट्यूड पर लोग फायर होते हैं और डिग्री और जीपीए पे आप एंटर होते हैं। अमेरिका, कनाडा, जापान में बच्चों पे स्कूल और यूनिवर्सिटी में बेपनाह इन्वेस्टमेंट करते हैं लाइफ स्किल्स पे, जिसका दूसरा नाम है सॉफ्ट स्किल्स या इंटरपर्सनल स्किल्स। मैं जब यूईटी से निकला तो मुझे कुछ भी नहीं पता था, आप यकीन करें, और डेढ़ दो साल में मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स के ज़रिए मैं पॉलिश हुआ थोड़ा बहुत, और मैंने अपने आप को सदर पाकिस्तान के साथ पाया छब्बीस साल की उम्र में, ज़ियाउल हक साहब। तो मुझे वो पॉलिश होने का मौका कहाँ से मिला? मुख्तलिफ ट्रेनिंग के ज़रिए। और थोड़ा बहुत जब मेरी ग्राइंडिंग हुई, जंग उतरा, तो मैंने आपको चार साल बाद वाशिंगटन डीसी में पाया, और छठे साल में वर्ल्ड बैंक में काम कर रहा था, सातवें साल में एक अमेरिकन यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा था मैं। और मैं लाहौर के एक Urdu medium school, central model school से पढ़ा हूँ, जिसने मेरी थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट मेरे पे की, कम्युनिकेशन पे ज़्यादा नहीं की। तो मैं आपको आज पहला मशवरा ये दूंगा कि कम्युनिकेशन पे इन्वेस्टमेंट शुरू कर दें, ताकि आप इंटरव्यूज़ में लोगों को इम्प्रेस करना या दूसरे लफ्ज़ में बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो जाए। ये मेरा मशवरा है। आप जब जॉब ढूंढने निकलेंगे तो आप चिट्टे मांग रहे होंगे, मेरे पास चिट नहीं थी, और हर को कहेंगे जी उसके पास सिफारिश थी, मेरे पास सिफारिश नहीं थी। ये क्या क्या अपने आप को तसल्ली दे लेंगे, नौकरी मुझे इसलिए नहीं मिली, जबकि आपकी सिफारिश आपकी कम्युनिकेशन स्किल है, आपकी पर्सनैलिटी है, आपके नशिस्त बर्खास्त का तरीका वारदात है। आप उठें और मुराद पा जाएं, छा जाएं, जिस तरह टीवी में इश्तिहार नहीं तो आ गया छा गया ठा करके, उस स्टाइल में आप उठें और छा जाएं। तो पहला मशवरा ये है कि आज के बाद कम्युनिकेशन पे इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं। इंटरपर्सनल स्किल में सबसे अहम स्किल कम्युनिकेशन है। कुरान पाक में हज़रत मूसा दुआ करते पाए गए हैं कि अल्लाह मेरे कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ा, और अल्लाह ताला कम्युनिकेशन पे इतना फोकस कर रहा है खुदा की ज़ात अक़दस कि इरशाद गिरामी है कि या अय्युहल मुदस्सिर कुम फ़अंज़िर, ए चादर में लिपटे हुए खड़े हो जा, क्या दे जिसका हुक्म दिया गया। तो कम्युनिकेशन अल्लाह ताला ने अपने अंबिया के तवस्सुत से अपनी मैसेज की हक्कानियत को, अफादियत को, सदाकत को मुसल्लम और मुसल्लत करने के लिए एक मोड के तौर पे चुना है खुदा की ज़ात ने। अगर खुदा की ज़ात ने चुना है तो हमें तो उसको फॉलो करना चाहिए। इंजीनियर्स पे बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम है कि इनकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत वीक है।
जब मैं UET में प्रोफेसर था पाँच साल पहले, मुझे याद है जनरल अकरम ने बाकायदा समर में कम्युनिकेशन के लिए दो महीने का कैंप लगाया और अंग्रेज़ी के टीचर बुलाए और उनको उनसे पढ़वाया, ताकि इंडस्ट्री से शिकायत आ रही थी कि इनको तो बेसिक एप्लीकेशन लिखनी नहीं आती। तो ये तो है रिटन एप्लीकेशन। आज जो मैं आपसे डेढ़ घंटा सवा घंटा बात करूंगा, मैं आपकी वर्बल कम्युनिकेशन में बात करूंगा कि आपने कैसे तरीका वारदात से इम्प्रेस कर देना है इंटरव्यू में, ना सिर्फ इंटरव्यू में, सोशल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, टेक्निकल लाइफ में आप कैसे छा सकते हैं। और मैंने गोरों को कैसे बेवकूफ़ बनाया था थोड़ा बहुत बोल के, अगर मैं बना सकता हूँ आप भी बना सकते हैं। मैं लाहौर के कोई हाईटेक सोसाइटी में पैदा नहीं हुआ था, मैं कोई एसएन कॉलेज में नहीं पढ़ा था, लेकिन मुझे मौका मिला कम्युनिकेशन के ज़रिए पर्सनैलिटी को पॉलिश करके गोरों के सामने पेश करने में। और मैंने पांच अमेरिकन यूनिवर्सिटी में पढ़ाया। अभी मैं UET से फारिग हुआ था तो मुझे लिंक्डइन से किसी अमेरिकन यूनिवर्सिटी ने अप्रोच किया, इंटरव्यू टेलीफोन पे किया और वीज़ा भेज दिया और मैं पढ़ाने चला गया। तो अगर मैं कर सकता हूँ आप भी कर सकते हैं। और मैं कोई अमीर ख़ानदान का नहीं हूँ, मैं भी आपकी तरह इसी तरह मिडल ऑर्डर बैट्समैन बल्कि टेल एंडर था। UET में मैं बस कार क्या मोटरसाइकिल भी नहीं थी, और जब UET बस मिस होती थी तो मैं तीन बसें बदल के कृष्णनगर से जाता था। मुझे फ़ख्र है, मैं the son of the soil. मेरा ज़मीर अगर खमीर इसी मिट्टी से उठा है तो आपका भी से उठा है। अगर मैं आगे जा सकता हूँ आप भी जा सकते हैं। तो मुझे आगे जाने में किसी सिफारिश की ज़रूरत नहीं पड़ी, मुझे कम्युनिकेशन स्किल ने हेल्प किया। अगर मुझे कर सकता है तो आपको भी कर सकता है। तो आज पहला था यही कर लेते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल पे इन्वेस्ट करें। यूट्यूब से आप एक से दो वीडियोस देखें हफ्ते में, संडे को यूट्यूब पे तीन तीन पाँच पाँच मिनट की वीडियो लोड करें और आपस में ग्रुप बनाएं और कम्युनिकेशन स्किल पे इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दें। आपकी तरक्की आपके पंद्रह फीसद आपकी क्रेडेंशियल की वजह से होती है और पचासी फीसद आपकी तरक्की होती है कम्युनिकेशन स्किल से। बाकायदा इसमें साबित हुआ है। हज़रत मूसा जैसे बरगजीदा नबी अपने कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाने के लिए कुरान पाक में दुआ करते पाए गए हैं, जैसे मैंने भी जिक्र किया। और कुरान पाक में अल्लाह ताला बार बार कह रहा है कि कह दो, कुल कह दो, यानी इंसिस्टेंस नेचर की किस बात पे है? बोलने पे, बात करने।